चुनाव के समय नोट बंदी करते हो चुनाव के समय जीस्टी आते हो और चुनाव के समय मुख्यमंत्री को गिरफदार करते हो ऐसे देश चलाओ कि आप मौदी सरकार कुछ सरम करो और सरम नहीं है तो डूम रहो ये सरकार पूरी तरह से डरी हुई है, ये नारा लगाते हैं 400 बार का, लेकिन इनको पता है कि ये सरकार नहीं बना पा रहे हैं, इसी गबरा आठ में, इसी बोगला आठ में, इस तरीके की हरकतें, इनके द्वारा लगातार की जा रही है जिस तरह पूरे विपक्ष को गिरफ किया जा रहा है फर्जी मुकदमों में चुनाओं से पहले और कम्जोर किया जा रहा है ये उसके खिलाफ है जब जब जुल्म करेगा सत्ता के गलियारों से चपपा चपपा गुंड उठेगा इंकलाब के नारों से करो बंद करो पर गार। यहां से आगे जाने कि तक यारी कर रहे हैं जिस तरीके से लगातार विपक्ष के तमाम नेताओं पर बड़ी कारवाई हो रही चाहे वो एडी के ज़री हो और अब कॉंग्रेस पार्टी के तमाम एकाउंड फ्रीज कर दिये गए लेकिन लगातार दिल्ली पर उसकी तरफ से कहा जा रहा है कि 144 लागू है आपको आगे नहीं जाने दिया जाएगा आगे जानी के अनुमती नहीं मिलेगी तमाम तस्विरें आपको दिखाई दे रही है और जिस तरीके से देश में रेक्टारल बॉंड का भी मामला है वो भी सामने आया है और उसके खिलाब भी आवाजे उठाई जा रही है जिस तरीके से कल अरविंद केज्रिवाल गिरफ्तार किया गया और उसके बाद अब लगतार विपक्ष के तमाम नेताओं पर कार्रवाई होती दिखाई दे रही है अपनी जंता पर नहीं किया था जितना ज फश्टार कर दे अधिक को पश्टार कर चुके हैं और वह लोग भाजबा में जाना कबूल नहीं किये जेल में जाना कबूल कि वी ज्यपी में नहीं जाएंगे वो लोग इस ताना साहन लोकतं के जो मालिक लड़ने का लगतार काम करें तो बिलकुल ही फरस्टाचारी है न सबसे बड़ी पार्टी नहीं देश की सबसे ज्यादा प्रश्टाचारी पार्टी अगर कोई है तो निरंदर मोदी की पार्टी भाट्पा पार्टी वैरी केट पर भी चढ़ेंगे अजरुवत पड़ी तो संसत भौन पर चढ़ेंगे विल्कुल संसत भी जाएंगे जब करेगा सतके कवारों से शप्पाच उटेगा इंकलाब के lima कि government सरकार कुश सरं नहीं है तो डूम औंधि ते अरे आलता है जैसा कि देख सकते हैं कि सांतिफूर्वक हम लोग परदर्शन किये उसके बाद भी हम लोग के अरेश्ट किया गिया है और उसके बाद एक पर एक मुखमंत्री को धीरे धीरे करके अंदर कर रहा है पहले छार घंड के फिर दिल्ली के एक करना चाहता है एक राजा एक इसासन और जनता की बाद सुनना नहीं चाहता है कभी मीडिया की सामने देखे हैं नरेंद मोदी आगे आया है नहीं आया क्यों उसमें बहुत सारी कमिया है दरते हैं मीडिया की सामने आने से दरते हैं नरेंद मोदी खाली मन की बात करते हैं जनता की बात क्यों ने करते हैं यूद कॉंग्रेस के कार्यकरता बैरिकेट पे चड़ चुके हैं इलेक्टारल बांड और इडी उसके बाद एकाउंट फ्रीज हुआ है कॉंग्रेस का उसके खिलाब पर दर्शन कर रहे हैं यहां पर अब मैं आपको तक्विरे दिखा रहा हूं जिस परकार से आप देख सकत क्या लगठा है जिस तरीके से काउन लगतार फ्रीज के जारें पसके नमाद देताओं पर कार्योंग्रेस पार्टी के पैसे कौन सा यह आप देश के सबसे वसूली करके बुद्रबान के मातर से खलाली करके फुर्देश में आप मनमानी करने का काम कर रहा हैं आज तरीके से लोकतन तरह चुने हुए आपके बात तमाम ऐसे चोड हैं तब तो आपकी पूरी पूरी पार्टी जेल में बेज़ देना चाहिए लोगों को धार्मिक मुत्रे पे लाकर बदनाम करने का काम करते हैं और चेंज करने का काम करते हैं प्रत दिन लगातार बढ़ रही है यह साबित हो रहा है जो हमारी जो लोग उनसे अच्छा काम करने का काम करेंगे लेकिन उसे 2024 में कॉंग्रेस पार्टी का जो यूद कॉंग्रेस पार्टी उनके बैंक सीज़ कर दिये गए तो यह हमारा मुद्दा इसके लिए हम सड़कों पर उतरे हैं कल राउल जी सोनिय गांदी जी और दमाम उन्हों ने प्रेस कौंफरेंस की और यह एक विपक्ष की जो 20 फीजदी लोगों का रिप्रेजेंट करती है कॉंग्रेस पार्टी उनकी आवाज दबाने का काम कर रही ह और इसको पुतली को चलाने में नरेंद्र मोदी जी है और अमिश्या है और विपक्ष को बार पर दबाने का काम कर रही है और इस से हमें यह होगा कि माम सस्था आजाद है अगर संस्था आजात होती तो हमारा ऐसे यूँ करके बैंक प्रीज नहीं किया जाता हमारा बैंक जो है हमां कांडिडेट को अपना जो जितना भी फंड है उनको नहीं दे सकते और नहीं हम अस्तियार चाप सकते और जो हम जो शिक्षा ची किस्सा की बात करते हैं और मंगाई के उपर हम लोगों के बीच जा रहे हैं तो लोग हमसे संतुष्ट है लोग 24 में इंडिया हाथ में CBI, ED, Infant Tax और तमाम मीडिया है तो इसलिए वह 400 बीजी करके 400 बाल करने का रामा कर रहे हैं